स्कार, कुनम की जटपटर सुई में आपका स्वागत है, आज मैं आप लोगों को मुनगा की सबजी बनाना सिखाऊंगी, जी हाँ दोस्तों मुनगा के बहुत सारे फायदे हैं, ये हमारे सरीर के लिए बहुत ही लाब दायके और बहुत सी बिमारियों को ये दूर भी करता है तो चली बनाना शुरू करते हैं, और ये देखिए मैं अपने बागान में आ चुकी हूँ, और मुनगे को मैं इस तरीके से तोड़ रही हूँ, ये देखिए मैंने इस तरीके से तोड़ लिया है, और चली अब सबजी बनाना शुरू करते हैं, ये जो हमारा मुनगा है थो रेशा नहीं होता है और यह काफी मुलायम रहता है तो बाजार में आपको दोनों तरह का मुंगा मिल जाएगा यह देखिए इस तरीके से जब शुरू-शुरू में मुंगा पेड़ में लगते हैं तो वह काफी नरम रहता है फिर धीरे धीरे यह थोड़ा मोटा हो जाता है और इस तरीके से मोटा होने के बाद इसके रेशे को निकालना बहुत जरूरी हो जाता है रेशा निकालना बिलकुल आसान है इस तरीके से मैंने रेशे को निकाल लिया है यह देखिए और इसी तरह से बाकी का भी निकाल लोगी और मुंगा को अच्छी तरीके से पानी में धो लेना है ये लगभग हमारा 1 kg ये हमारा मुनुगा है दोस्तों मुनुगा को बहुत लोग सहजन सुट्टी वी के नाम से भी जानते हैं विन विन प्रदेशों में विन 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 नामों से पुकारा जाता है मसालों में मैंने आधा बड़ा चम्मच काले मिर्च, चार लाल मिर्च, एक साबूत लहसुन, दो बड़ा चम्मच धनिया और एक बड़ा चम्मच मैंने सर्सो को लिया है आप चाहे तो पिसावा मसाला भी इसमें डाल सकती है और इन सबी मसालों को मैंने ये देखिए मिक्सिंग जार में इस तरीके से पारीक पीस लिया है कड़ाई में मैंने तीन बड़ा चम्मच ये देखिए सर्सो का तेल डाला है आप चाहे तो कोई भी तेले इसमाल कर सकती है और आधी छोटी चम्मच मेथी को डाला है मेथी का दाना ये देखिए बिल्कुल अच्छे से चटक गया है और मैं इसमें इसे मसालों को मैंने डाल दिया है और मसालों को बहुत पारीक पीसे तो आपकी सुच सबजी है बहुत अच्छी बनेगी और इन मसालों को अच्छे से चलाना है और इसमें मैंने 1.5 छोटी चमच नमक को डाल दिया है ये देखिए मसाला हमारा लगभग भून चुका है और इसी बीच मैं ये मैंने छोटे साइस का 4-5 टमाटर लिया है और इसे मिक्सिंग जार में बिल्कुल बारीक पीछ लेना है ये देखिए मसाला थोड़ा और भूनेगा लगतार इसे चलाना है ताकि ये जलेना और ये देखिए टमाटर जो है मैंने बारीक पीछ लिया है और मसाला भी हमारा बिल्कुल भून चुका है और अब मैं टमाटर को इसमें डाल दूगी एक चोटी चम्मच हल्दी और इसे अच्छे से मिला लेना है ये देखिए और इसे भी टमाटर को भी अच्छे से भून लेना है और फिर अब मैं दो आलू को लिया है और आलू को भी इस तरीके से छील कर काट लेना है दोस्तों मुणगा में आलू भी थोड़ा डाले तो इसका स्वाद और अच्छा होता है इस तरीके से आलू को भी मैंने काट लिया है और तौमाटर देखित तौमाटर भी लगब गुण चुका है और इसमें मैंने मुणगे को डाल दिया है और लगबग मैंने 3 से 3,5 कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है और अब आलू को डाल दूँगी आप चाहे तो आलू को नहीं भी डाल सकती है और इसे ढखकर 7-8 मिनिट पकाऊंगी 7-8 मिनिट हो चुका है ये देखिए दोस्तों सबजी लगभग पक गया है चेक कर लेते हैं ये देखिए पक गया है लेकिन फिर से ढखकर इसे मैं 2-3 मिनिट और पकाऊंगी और आलो को भी चेक कर लेते हैं ये देखिए आलो भी बिल्कुल गल चुका है और ये हमारा मुंगा का सबजी बनकर बिल्कुल तयार है जी हाँ दोस्तों मुंगा करी बनकर बिल्कुल तयार है और थोड़ा हरा धनिया भी मैंने डाल दिया है ये देखिए खाने में ला जबाब तो आपको ये रेसेपी कैसी लगी आप में जरूर बताएं यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेर जरूर करें और यदि अभी तक आप ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो